एक दिन मतलब डेली का खाना खाने के लिए 10 रुपे लेकर मुझे दुकान जाना होता था और एक किलो आता लेकर मैं आता था, खाने के समझ लोगी अभी खाया तो रात के लिए सोचना परता था कि अब क्या करना है, क्या होगा हमारे बच्चों का भविस से हम ऐसे हो गये, पता ने हमारे बच्चे आगे पर लिख पाएंगे या नहीं पर लिख पाएंगे तो उस समय मैं यह देख रहा था कि अब साइद लगता है कि हमारी जीवन यहीं से खतम होगा और उस मुश्किल हालात में एक चैनल त्यार हुआ लेकिन मश्कार दोस्तों मैं विपिन कुमार यूट्व चैनल मैथमस्ति से दोस्तों आज मैं अपने जीवन में वो कठनाईयों के बारे में बताऊंगा जिस समय लोग को लगता है कि भाई ऐसी कठनाई अगर आती है तो हम तूट जाते हैं बिखर जाते हैं खतम हो जाते हैं मतलब आपको जीवन में ऐसा ऐसे समस्या आएंगे आपके जीवन में, कि आपको लगेगा कि अब इसके बाद कुछ नहीं बचा है, तो हमारे जीवन में भी कुछ ऐसे पल आये थे, ऐसे समय थे, जहां से मुझे लगा था कि अब मैं साइद आगे नहीं बढ़ पाऊंगा, औ जुकि हमारी पढ़ाई लिखाई जो है, शुरुवात में गाउं से ही सुरू हुआ, और गाउं से सुरू होने के मतलब ये है कि हमने सरकारी स्कूल से ही पढ़ा होगा, सरकारी स्कूल की बेवस्ताएं आज भी, और पहले भी स्थिति आज भी आप जानते हैं कि स्थिति कै इसी है कहीं न कहीं स्थिती आज भी बहुत खरब है बिहार में सरकारी स्कूल ही लेकिन मैं पढ़ा सरकारी स्कूल से ही हूं ।ो यह नहीं सोच ना है कि मतलब हमारे जिवन में यह चीज नहीं है तो हम आगे नहीं बढ़ सकते हैं मेहनत करती थी उस 10 रुपए से तो हमारा पड़िवार साम में खाना खाता था तो वो एक वक्त था और आज एक वक्त ये है कि यूटूब पर हमारे चार मिलियन से ज़्यादा सब्सक्राइबर आप लोग जानते भी हूँगे जो मैथ पढ़ते हैं मैथ मस्ती यूटूब चैनल है हमारा से होता है कि गड़िवी के कारण बहुत लोग छोड़ भी देते हैं तो हमारे भाईया लोग मैट्रिक तक पढ़के छोड़ दिया उन्होंने तो वही चीजें होती थी बिहार से जो आज भी पलायान होती ये बेरुजगारी के बज़़ा से कि दिल्ली जाना है पंजाब ज हरियाना जाना है वहां पर म जदूरी करना है तो बेसिक सिख्षा के बाद बहुत सारे लोग तो वह भी चीज़ा नहीं पाते थे लेकिन बेसिक सिख्षा लेने के बाद हमारे भाई लोगों ने पढ़ाय छोड़ दिया जो हम से बढ़े भईया थे पर आज मैं मैंति ही तुबस इतना सा अफिल करो, कि वो चीज और यह चीज उस टाइम में और इस टाइम में इतना ज़्ञादा अंतर कैसे आया होगा, कि मैं आज मैथ ही पढ़ाता हूँ, और आप लोग मैत पढ़ते हैं हम से, तो जब मैंने मैट्रिक किया, तो मैट्रिक करने के बाद, हमारा थ में रखा और साइड में मैथ रखने के साथ साथ जब मैंने टूएल्थ पास किया उस समय भी मैं थार्डी विजन ही पास हुआ लेकिन मैथ में नम्मर ज़ादा आ गये थे एक्स्ट्रावीश है मेरा मैत भुट में ज्यादा नमबर आ गया पर यह सचाई बात है कि वह मैत में जो नमबर आ गया तैलेंट के वज़य रहे थे चुकि मेरे साथ ही पढ़े थे उन्होंने कहा कि भाई आप भी चलो वहीं हम लोग इंजिनियरिंग करेंगे लेकिन हमारे पड़िबार सक्षम नहीं थे उस खर्च को उठाने के लिए तो उन्होंने कहा कि नहीं मना कर दिया कि भाई हमने पढ़ा दिया मैट्रिक तक इंटर तक पढ़ा दिया अब हम इसे कुछ नहीं करवाएंगे इसकी मर्जी होगी तो यह कर पाएगा खुद से करे तो करे परना हमारे पास सक्षम हम नहीं है कि हम इन्हें पढ़ा सकते हैं आगे तो मैंने लरके अपने पीता जी से कहा कि भाई या तो मुझे पढ़ाई है अना ही तो हम जान दे देंगे जान इसलिए देंगे कि अगर मुझे आप पहले से नहीं पढ़ाते हुए होते तो मैं आईस्क्रीम भी बेचता कहीं जाके लेकिन अब तो मुझे सर्म आएगी क्य आप जानते हैं कि तीन महीने पड़ एक एकजाम होता है तो कॉलेज में एकजाम हुआ करता था तो एकजाम में इंजिनियरिंग ड्रॉइंग में पूरे कॉलेज में मेरा एक नमर स्थान आया था लेकिन जब मैथ में देखा तो हमारा नाम ही नहीं था मैं ऑफिस में जाकर वहाँ से पूछा कि उस दिन मुझे एक जटका सा लगा और मुझे लगा कि भाई ये कही न कही मेरे साथ जो है मेरे जीवन का बरबाद होने का ये टाइम आ गया है मैं उस दिन कॉलेज से निकला अपने रूम पर गया और जाकर मैं दरबाजा बंद करके रोया, खूब रोया और जब रोया हुआ हो गया तो मैंने अपने आत से कसम खाया कि आज से या तो मैत बड़बाद हो जाएगा या साल बड़बाद मैं खुद को खतम कर लूगा, मैंने मैत से लर्णा काम करना है, औफ का काम करना है, तब multiply, तब जोड़ा, तब subtract, मतलब घटाओ का काम, हम last में करते हैं, ये मैंने इंटर के बाद सीखा है, और आज बहुत सरे बच्चे ये घबडाते कि मुझे तो आता ही नहीं, तो मैं क्या कर सकता हूँ, सोचो कि मैंने inter के बाद ये चीजे सीखिये मैंने एक साल मैं इमंदारी बताता हूँ मैंने लगातार continue पढ़ाई किया और हाँ कभी कभी ऐसा होता था मैं तीन-तीन रात और तीन-तीन दिन तक नहीं सोता था पढ़ाई के पीछे मैं इतना पागल हो गया और ये सारे हुए हाजीपूर में रहता था जहां मेरा district town है तो वहां क्या होता है कि मैं एक छोटा सा room लिया और मेरे घर से मेरी माँ सिलाई करके 500 रुपया हर महिना किसी तरह जोड़के मुझे देती थी तो मैं उसी से पढ़ाई करता था और मैं खुद भी हार बोट से पढ़ा हुआ था और सार मैं या तो वहाँ cvsc board के बच्चे होते तो मुझे ट्यूसन भी नहीं मिलता था पढ़ाने के लिए क्योंकि मैं cvsc बोट से पढ़ा नहीं था आमारी अच्छी थी नहीं, तो मुझे ट्यूशन पढ़ाने के लिए भी नहीं मिलता था, वो 500 रुपे मेरी मा जो मुझे जोड के देती थी, मैं उसी में गुजरा करता था, और उसके बाद सनी बार, रवी बार या किसी समय छुटी का काम मिलता था, तो आपने शुरुवात में दे करता था, और 1.500 रुपे पूरे रात काम करने को मुझे मिलते थे, तो दिन में पढ़ाई करना, रात में काम करना, वो काम मैं सिर्फ इसलिए करता था, पैसे कमाने के लिए नहीं, मैं वो काम इसलिए करता था, कि हमारी पढ़ाई जारी रहे, मेरा पढ़ाई बीच में न छूट जाए तो उस टाइम ऐसे पढ़ाई करता दूसरा मेरा तरीका ये था कि बिजली जो है उस समय आभी तो बिजली सब जगा स्थिती ठीक हो गई बिजली की उस समय दीन में बिजली रती थी रात में बिजली रती थी लेकिन गर्मी के टाइम में बिजली ज़्यादा कट के लिए लल्टेन जलाके हम पढ़ें तो मेरा एक लक्ष रहता था कि अगर पूरे रात लाइट नहीं कटेगी तो मैं पूरे रात पढ़ूंगा और जिस समय लाइट कट जाएगी मैं सो जाओंगा और सोने कि अगर 20 मिनिट बाद भी लाइट आ जाती है तो मैं उठके लगा लिया था रूम में मैं खड़ा होके चौक लेके और पूरे सवाल मैं बोड पर बनाया करता था तो ऐसे मैंने अभ्यास किया है प्रैक्टिस किया है मैंने मेहनत किया और सच बताओं के बल एक साल मैंने इतनी मेहनत किया उसके बाद एक बार मैंने इलाहबाद बैंक क प्रिवियस एर कोश्चन जो एक्जाम हुआ था उसके कोश्चन आये थे समानने के अंदरपन बुक में छप के आता था 50 सवाल में मैंने 48 सवाल मैत के कर लिए और जब मैंने 48 सवाल स्वाल किये तो मुझे लगा कि भाई मैं मैत सीख चुका हूँ ये दो सवाल मैंने अपने गुरु जी से पूछा गुरु जी ने कहा कि ये सवाल ही कुछ टेड़ा था तुम्हारे आउट अफसलेबस से था मैंने पढ़ाया नहीं था तो उस दिन मुझे लगा कि भाई ये मुझे अब तो मैं मैत सीख गया हूँ और तब मुझे लग रहा था कि जो बच्चे मेरे जैसे कमजोड होंगे जिनने मैत से इतनी डर लगती होगी उनको ऐसे पढ़ना चाहिए था जैसे मैंने पढ़ा है तो उस दिन से मेरा जो है इरादा बदल गया अब मुझे लगा कि मैं पढ़ाऊंगा मैं पढ़ाऊंगा इसलिए कि ताकि वैसे बच्चे जो मेरे जैसे थे जिन्होंने मैत से एकदम बच्पन से डरना शुरू कर दिया था और 11-12 कर लेते हैं फिर भी मैत से डरते रहते हैं मैंने सोचा कि आज से जब वो मुझे सीखेंगे तो मैत पक्का सीखेंगे और यह आप माल लिजिए जब मैं मैत पढ़ाऊंगा तो निश्चीत आपको समझ में आएगा और अगर कोई भी बच्चे जो हमारी वीडियो देखते होंगे तो उन्हें पता होगा अगर आप पहले कलासे मतलब किसी भी चेप्टर का कलास वन देखते हैं फिर कलास दो फिर कलास थिरी ऐसे करके आगर आप पढ़ते हैं तो पूरी गनित आपको समझ में आएगी 2017 में मैंने यूटूब चैनल बनाया अच्छा यूटूब की भी मुझे ज़्यादा जनकारी नहीं थी मैं जनरल कंपटिशन वाले वच्चो को पढ़ाता था उसमें कोचिंग चल नहीं रहे थे अच्छे से क्योंकि बच्चे पढ़ नहीं रहे थे क्योंकि कोई वेकेंसी नहीं थी वेकेंसी नहीं थी तो बच्चे पढ़ने नहीं आते थे तो उसके रेंट देने के लिए मैं आपको बताओं कि जिस बेड़ पर मैं सोता था, उस बेड़ को बेच कर मैंने रूम का रेंट दिया, और तब जाके नीचे बिछावन, नीचे डाल के फर्स पे, और मैं वहाँ सोया करता था, और वहाँ खास कर बाड की समस्या होती है, बि पीना मुश्किल हो गया था रहना तो छोड़ दो रहने के लिए तो मैंने बेट बेच के दो महीने का रेंट दिया तो बात खतम हो गई और नीचे मैंने सोना शुरू कर दिया यहां तक कि जो एक हमारा अलमारी था उसे भी बेच कर मैंने रेंट चुका है तो उस समय मैं यह देख रहा था कि अब साइद लगता है कि हमारी जीवन यहीं से खतम होगा कभी-कभी होता है आपको मन में बीचार हे गा कि मैं सुसाइट कर लो लेकिन अगर आपके साथ आपके दोस्त जो हर इनसान अगर साधी सुदा है तो उसके दोस्त उनकी वाइप होती है तो अगर वो होसला देती है, हिम्मत करती है अगर आपके साथ है, तो कभी-कभी आपको ये लगेगा कि साइद मैं फिर से लोट सकता हूँ, जो कुछ खड़ाब हो चुका है, जो बड़बाद हो चुका है, उसे मैं वापस ठिक कर सकता हूँ, तो वैसा ही मेरी वाइप ने मेरा सहारा साथ दिया, और उनका योगदान रहा, चुकि जब आप साधी सुदा होते हो, तो सबसे ज़्यादा आप अपनी वाइप से बात करते हो, जब आप साधी सुदा नहीं होते हो, तो सबसे अच्छी दोस्त आपकी माह होती है, हम माह से अपनी बात ज़्यादा सेर करते हैं, ल हमारे बच्चे आगे पर्र максим याने पर लिक कर आ आगे मुझे क्या करना है औरे खाने अभी क्या नहीं अवर आगा के इतिव्रम कार्ण जान रहाना करतो के अभी कुछ सुचना परता था कि अभ क्या पढ़ाने आता है, जब हर काम के बारे में सोता था कि मैं ये काम कर लूँ, वो काम करूँ, ये काम करूँ, तो सारे काम मुझे कठी नहीं लगते थे, अंति में मुझे लगता था कि मैं पढ़ाता बेहतर हूँ और यही बेहतर कर सकता हूँ, तब जाके मुझे एक student ने, जो क ने कहा कि sir मैं गुरूप D में अभी जॉब कर रहा हूँ रेलवे में मैं इस नोकरी को छोड़ना चाहता हूँ क्योंकि आगे की हमारी तयारी नहीं हो पा रही है अब मालो कि मेरा रात में डूटी लग जाता है कभी दिन में डूटी लग जाता है तो मैं क्लास नहीं जॉइन में कहते हैं कि भागवान से मिलना आसान है लेकि नौकरी मिलना बहुत कठीन है लोग कहते हैं क्योंकि नौकरी लेना सच में कठीन है क्योंकि भाई इसमें मेहनत करना होता है हलाकि दुनिया में कोई भी काम ऐसा नहीं है जिसमें आप बिना मेहनत के कर सकते हो अर जगह है और जो बंदा मेहनत करेगा उसके लिए तो आसान है जो मेहनत नहीं करेगा नॉर्माली आप एक एवरेज स्टुडेंट हो तो मुस्किल है आपके लिए उस एवरेज से उपर आना पड़ेगा तो उसे मैंने कहा कि भाई तुम छोड़ो नहीं तो उसे ने मुझे पता है कि सर कोई ऐसा उपाय करिए कि आप वीडियो रिकॉर्ड करके मुझे भेज दिया कीजिएगा अभी तक मुझे यूटूब का कोई आइडिया नहीं था आप सब को पता है यूटूब ने मेरी जिन्दगी को बदला है इसलिए मैं ये चीजे बता रहा हूँ तो मैंने एक विडियो का बनाया जब मैं क्लास लेने गया उसामें 10, 15, 20 बच्चे आते थे पढ़ने के लिए तो मैंने किसी बच्चे को फोन दे दिया अपना और कहा कि इसे रिकॉर्ड करना जब मैं पढ़ाता हूं तुम्हें तो रिकॉर्ड करते रहना और इसे हमारे स्टूडेंट को भेजना है मैंने वीडियो तो रिकॉर्ड कर ली, लेकिन मैं उसे वीडियो सेंड कैसे करूँ, अब एक घंटे की वीडियो जाएगा ही नहीं वाटसप से, और गाउं में आप जानते हैं, जहां मैं दरभंगा में रह रहा था, वहां पर भी उसमें वाइफाई की कोई सुभधाय नहीं थी, मुश्किल था, तो वाटसप पे वीडियो सेर नहीं हो सकता, तो छोटे-छोटे कट करके, तब मुझे ये पता चला, किसी अमारे स्टूडेंट नहीं कहा, कि सर वीडियो कटर कुछ होता है, उससे आप वीडियो को काट के छोटा कर सकते हैं, तो मैंने वीडियो काट क करके, फेस्बुक पे डाला, और उसको बताया कि, भाई, मेरे फेस्बुक पे जाके तुम देख लेना, और हमारे एक स्टूडेंट नहीं फेस्बुक आईडी हमारी बना दी थी, तो शुरू होता है, वहाँ से वीडियो सेर करना, फिर बाद में हमारे एक स्टूडेंट न तो इन चार महीने लग गए, कि भाई, यूटूब पर वीडियो डालते कैसे हैं, धीरे-धीरे मुझे ये पता चला, कि हमारे मन में कोई भी सवाल हो, अगर हम यूटूब पर सर्च करते, तो उस सवाल का जबाब देने वाले हजारों गुरु जी मिलते हैं, तो ये सर्च करना सुरू किया, और वो सवाल का जबाब मुझे यूटूब से ही मिल जाता था, ऐसे करके मैंने यूटूब पर वीडियो बनाना सुरू किया, और उस मुश्किल हालात में एक चैनल त्यार हुआ, लेकिन सच बताओ, एक साल तक मुझे यूटूब से कोई और जेव में पांच रुपे नहीं हूँ आपके, तो इस्थीती बहुत खराब होती है, तो मेरी मैडम मैके चली जाती हैं, और मैंने उन्हें कहा कि भाई, कम से कम दो महिने अभी मुझे समय दो, अकेले एकांत मुझे काम करने के लिए, और मैंने काम किया, और उस समय, मुझे जानने लगे, और तब जाके मुझे आसान हो गया, और उसके बाद मुझे बड़े-बड़े education platform जो online पढ़वाते थे, वो भी संपड़ किये हमसे, मैंने वहाँ भी पढ़ाया, लेकिन बाद में मुझे ये लगा कि भाई, मेरे माद्यम से बच्चों से ज़्यादा जाते हैं, तो ज़्यादा फिलिये जाएंगे, तो साइद मेरी सिक्षा, जो गाओं के उस गरीब बच्चों तक पहुंचना चाहिए, जहां से मैं उठके आया, वो नहीं पहुंचेगा, अगर मेरी फी चार हजार हो जाए, तो साइद वो बच्चे, जो मेरे जैसे रहे हों इसको नहीं परचेज कर पाएंगे, और नहीं हमारा कलास कर पाएंगे, तो हमने अपने दोस्तों के साथ मिलकर एक दूरीना अपलीकेशन बनाया, और वहां पर हमने पढ़ाना सुरू कर दिया, और आज गाओं के किसी भी गरीब से गरीब का बच्चा वहां पर पर सकता है और पढ़ते हैं, सौरूपे में पूरे मैथ पढ़ लेते हैं, जो चीजे हम पढ़ते थे तो पांसौरूपे में एक महीने की कलास लगती थी हमारी पांसौरूपे फिज देते थे तो, आज सौरूपे में हमारे साथ बच्चे सालों भर पढ़ लेते हैं हमारी अपलेकेश करते हैं तो कहीं ने कहीं यहाँ पर जो जीयो कंपनी आई थी उस टाइम जो फोर्जी लेकर नेटवर्क आई यह करांती है इस देश में और सिख्छा आज असान हो गया है दोस्तों पहले होता था कि एक कोचिंग में कहीं एडमीशन लिया और वहाँ पर छे माहीन अलागातार पर रहे हैं अगर कोई दूसरा कोचिंग जोएन करना है तो हम उसे जोएन नहीं कर सकते क्योंकि अपने पास फी नहीं है लेकिन आज अपने पास यह सुविधा जरूर है डिजिटल इंडिया का यह असान कर दिया है तो दोस्तों यह सारी चीज़े जो मैं अपने बारे में बता रहा हूँ वो इसलिए बता रहा हूँ कि अगर आपको लगता है कि मेरे पास यह चीज़े नहीं है मैं गाउं से हूँ मैं एकदम पीछे हूँ मैं सहर में जाकर नहीं पढ़ा सहर में जाकर इंसान के अंदर चाह होनी चाहिए किसी चीज को पाने के लिए वो कर सकता है और कहते हैं न दोस्तों कि आपके जीवन में बहुत सारे लोग ये परशान रहते हैं हम ये तो कर रहे हैं लेकिन आगे क्या होगा ये कर रहे हैं लेकिन ऐसा होगा की नहीं होगा तो गिरने की परवाह मत किजे, आपके जीवन में आगे क्या बुरा होगा, क्या अच्छा होगा, उसकी सोचना आज से बंद कर दीजे, लेकिन बरतमान में जीना सिखे, हम इनसान हैं, मुझे पीछे की चीजों को मैं लोटा के नहीं ला सकता, पीछे जो मेरा बीत गया, उसे मैं वापस नहीं ला सकता, और भविस से मुझे पता नहीं है, मैं एक इनसान हूँ, सिर्फ मुझे बरतमान पता है, और बरतमान में बेहतर करने का हमें परियास करना है, तो ये चीजे होती है, और ये मैं कहूंगा आप सबसे, कि अगर आपके जीवन में कितना हूँ, प्र कितनी ताकत है आप क्या कर सकते हो यह सब कूछ अपने आपसे बात करने से पता चलेगा वाकि दुनिया को कुछ पता नहीं है दुनिया तो result के बाद बोलती है कि मैं तो पहले से जानता था यह तो लड़का बड़ा हुनहारी है यह कुछ ना कुछ करेगा अगर आप फेल हो तो कहेंगा हम तो पहला ही से जानते थे कि कुछ नहीं करेगा यह अपने माय बाप का नाम जो है से हांसबैबे करेगा तो उसे पता कुछ नहीं होता है जब वो आपका result देखता है, तब वो assumption बनाता है, वो सिर्फ अनुमान लगाता है आपके result के बार, इसलिए सब कुछ आपको पता है अपने बारे में इसलिए तो कहा गया है न, कि किसी भी इंसान का सच्चा मित्र वो खुद है, उससे बड़ा कोई रहा है अगर आप भी इस वीडियो के end तक आ गए है तो मेरी तरह आप भी इंस्पायल ज़रूर होगे दोस्तों आपको पता है हम सब बड़े सपने देखते हैं लेकिन हम में से कुछ ही लोग हैं जो अपने सपने को पूरा कर पाते हैं और आपने कभी वोकाबलेरी, ग्रामर, रीडिंग, राइटिंग, प्रैक्टिस के साथ-साथ अपने ही जैसे लाखों स्टूडिंग के साथ इंग्लिश में बात करने का भी मौका मिलता है इससे हम अपने इंग्लिश की फ्लूएंसी जो है वो इंप्रूव कर सकते हैं तो चलिए आज ही अपने सपने की और पहरा कदम लेते हैं भारत के नंबर वन स्पोकर इंग्लिश लर्निंग आप जोशकिल्स के साथ